आज हम लोग करेंगे Grammarly का डिटेल्ड review 2022 के लिए। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं बात करता हूँ डिजिटल टूल्स और ब्लॉगिंग के बारे में। आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले Grammarly के बारे में, जो कि एक डिजिटल टूल है, एक ऑनलाइन Grammar चेकिंग टूल है। एंड मैं और मेरी टीम यहाँ पर बहुत सारे ब्लॉग्स आज तक पब्लिश कर चुके हैं, जिसके लिए हम लोग बहुत सारे टूल्स का यूज़ करते हैं। Grammar checking tool is one of them. और Grammarly एक ऐसा टूल है जिसको हम लोग काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहे हैं, काफ़ी सारे alternatives भी यूज़ किए हैं हमने। आज हम लोग करेंगे Grammarly का डिटेल्ड review, देखेंगे इसके free version में क्या है, premium version में क्या है, क्या डिफरेंसेस है, क्या इसके प्रोज है, क्या कौन से किस प्राइसिंग पे आपको मिल रहा है, कौन से इसके अच्छे alternatives हो सकते हैं, सब कुछ ए टू जेड आज के इस वीडियो में। इसका डिटेल्ड आर्टिकल भी आपको हमारे ब्लॉग पे मिल जाएगा, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। अगर आपको और डिटेल में जानना है तो you can read that blog post. Now let's go to the UI. जैसे ही हम लोग यहाँ पे Grammarly पे लॉगिन करेंगे आपको कुछ इस तरीके का यूआई दिखेगा। यहाँ पर आपको एक नया डॉक्यूमेंट क्रिएट कर देना है। Let's click on new. ये रहा हमारा इंटरफेस। यहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट का नाम आ जाएगा, टेस्ट डॉक्यूमेंट। यहाँ पर जो भी आपका टेक्स्ट रहेगा आप लोग उसको पेस्ट कर सकते हो, अपलोड भी कर सकते हो जो भी आपका डॉक्यूमेंट रहेगा। इंपोर्ट का यहाँ पर एट प्रेजेंट मुझे ऑप्शन नहीं दिख रहा है। And coming on to the right hand side, यहाँ पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी। इन सब के बारे में मैं अभी डिस्कस करूँगा ये सब क्या है। एंड ये बेसिकली असिस्टेंट के Grammarly के जो भी features हैं ये आपको राइट कॉलम पे दिख जाएंगे। एंड नीचे यहाँ पर आपको एक टूल बार मिल जाएगा जहाँ से आप लोग इसकी फॉर्मेटिंग कर सकते हो, बोल्ड, अंडरलाइन, हेडिंग। तो बेसिक आपको फॉर्मेटिंग के नीचे यहाँ पर आपको ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। तो इसका इंटरफेस काफ़ी ईजी टू यूज़ है और सिंपल भी है। अब हम लोग बात करते हैं इसके पहले free प्लान के बारे में। आपको free प्लान में क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं। यहाँ पर मैंने लॉगिन कर दिया है, अपने एक डॉक्यूमेंट को इंपोर्ट कर दिया है। ये मेरा free प्लान है जिस पे अभी मैं यहाँ पे काम कर रहा हूँ। तो राइट हैंड साइड पे सबसे पहले यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं गोल्स। गोल्स से आप लोग यहाँ पे अपनी ऑडियंस को सेट कर सकते हो। यूजुअली नॉलेजेबल रखना चाहिए। फॉर्मेलिटी कैसी रहेगी, informal, neutral, formal. Neutral is the best option. Then domain, I prefer usually casual अगर मेरे ब्लॉग्स रहते हैं तो, लेकिन premium में आपको मिलता है, free में हम लोग ये वाली सेटिंग को नहीं कर पाते। इंटेंट, इन्फॉर्म और टेल अ स्टोरी, यूजुअली मैं ये रखता हूँ। एंड और यहाँ पर इसके नीचे अगर हम लोग आते हैं तो आपको यहाँ पे करेक्टनेस देखने को मिलेगी, जो कि बेसिकली आपको Grammar और पंक्चुएशंस बता देते हैं। जैसे मैं करेक्टनेस पे क्लिक करूँगा तो ये आपको मिस स्पेलिंग्स बता देगा कि क्या क्या है, effect, commas, punctuation. Then we have clarity. Clarity यहाँ पर आपको content easy to read language में लिखने के लिए हेल्प करता है। जैसे अगर कुछ लॉन्गर सेंटेंस है तो उसको ब्रेक कर देगा, अगर कुछ कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है तो उसको ईजी टू रीड फॉर्मेट में क्लैरिटी का काम होता है वो करना। तो यहाँ पर आपको ये बेसिक चीज़ें बता देता है। इसके free version में आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पर ऑप्शंस नहीं देखने को मिलेंगे। अभी हम लोग free और premium को कंपेयर करेंगे एक आर्टिकल के थ्रू।
तो ये फ्री में ये कुछ बता रहा है, ठीक है, सेंटेंस दैट इज़ अननेसेसरी। उसके बाद जो एंगेजमेंट और डिलीवरी है ये प्रीमियम फीचर्स है, तो हम लोग प्रीमियम में देखेंगे इसके बारे में। एंड ओवरऑल स्कोर यहाँ पर आपको बता देता है कि कितना स्कोर है। यूजुअली आई प्रेफर कि 90 प्लस स्कोर होना चाहिए। एंड ये सारा जो स्कोर है ये सब जब हम लोग क्लियर करते जाएंगे तो हमारे यहाँ पे स्कोर बढ़ते जाएगा। फ्री प्लान में जो एक और फीचर मुझे अच्छा लगता है वो इनका टोन डिटेक्टर। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पर मैं कोई भी मेल लिख रहा हूँ एंड मुझे देखना है कि ये किस टोन में है, तो वो मुझे यहाँ पे Grammarly बता देता है। जैसे कि ये जो है ये emoji, this is for tone detector, तो मुझे बता देता है कि ये फ्रेंडली है, ऑप्टिमिस्टिक है, कॉन्फिडेंट ज़्यादा नहीं है। तो हम लोग देखते हैं कि हमें क्या सजेशन बता रहा है कि I would like to, I want to propose. ठीक है, हम लोग यहाँ पे इसको रिफ्रेश कर देते हैं। एंड अगर मुझे फ्रेंडली और अपने ईमेल करना है तो मैं यहाँ पर इसको भी रिफ्रेश कर सकता हूँ। इसका मैं काफ़ी यूज़ करता हूँ इन Grammarly free version. Then यहाँ पर पर्सनल डिक्शनरी भी है, अगर कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जिसको बार बार फ्लैग किया जा रहा है बट वो करेक्ट हैं तो उसको हम लोग यहाँ पे डिक्शनरी में डाल सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने पी क्लाउड डाल के रखा है, एस ड्राइव डाल के रखा है, मैं नहीं चाहता कि यहाँ पर उसको वो फ्लैग करे। लैंग्वेजेस की बात करूँ तो सिर्फ आपको यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज ही मिलती है, लेकिन इंग्लिश लैंग्वेज के डिफरेंट वेरिएंट ऑप्शंस अवेलेबल हैं, American, British, Canadian and Australian. अब हम लोग बात करते हैं Grammarly के प्रीमियम वर्जन के बारे में। फ्री में यहाँ पर आपको बेसिक चीज़ें मिल जाती है, बेसिक स्पेलिंग करेक्शंस मिल जाते हैं and that is it. Premium में यहाँ पर आपको ज़्यादा क्लैरिटी मिलती है कि अपने सेंटेंसेस को कैसे फ्रेम करना है, ईजी टू रीड कैसे बनाना है, क्लैरिटी कैसे लानी है, सिनोनिम्स को कैसे यूज़ करना है, ताकि आपका आर्टिकल यहाँ पर ईजी टू रीड रहे, प्लस अटेंशन भी ग्रैब कर पाए, ज़्यादा बोर भी नहीं करे। फॉर एग्जाम्पल ये मेरा जो आर्टिकल है ये free version में अभी, जैसे मैं यहाँ पे करेक्टनेस भी देख रहा हूँ तो करेक्टनेस यहाँ पर अराउंड मुझे 45 दिखा रहा है। एंड अगर मैं प्रीमियम वर्जन पे जाता हूँ तो सेम आर्टिकल के लिए मुझे करेक्टनेस ऑप्शन में ये 92 अलर्ट्स दिखा रहा है। तो ये तो बेसिकली पंक्चुएशंस वगैरह हो गए, लेकिन जो यहाँ पे मेजर चेंज आता है वो आता है क्लैरिटी में। क्लैरिटी पे मैं क्लिक करता हूँ तो ठीक है, यहाँ पे मुझे बता देगा कि क्या क्या चीज़ें मुझे करनी है। जैसे यहाँ पे कुछ लॉन्ग सेंटेंसेस हैं एंड क्लैरिटी यहाँ पर ये मुझे 61 सजेशंस बता रहा है। वहीं पर ही अगर मैं जाता हूँ क्लैरिटी पे तो ये सिर्फ मुझे यहाँ पे दो सजेशंस बता रहा है इसके free version में। सेम आर्टिकल है, यहाँ पर पूरा का पूरा सेम आर्टिकल है एंड यहाँ पे 61 सजेशंस है। जैसे द है, ठीक है, it is correct, express V P N seam everywhere, rewrite for clarity. And इसकी एक और ख़ास बात भी है कि ये रीज़न भी बताता है कि ऐसा क्यों है, कि आपको ऐसा क्यों लिखना चाहिए। तो वो चीज़ मुझे इसकी काफ़ी अच्छी लगी है and it definitely helps you write in a better way. Then we have engagement. Engagement यहाँ पर आपको अपनी राइटिंग को ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाने में हेल्प करता है ताकि वो ज़्यादा बोरिंग नहीं लगे। फॉर एग्जांपल अगर कुछ यहाँ पे वर्ड्स हैं जो काफ़ी ज़्यादा बार यूज़ करे जा रहे हैं वो उसको यहाँ पे मार्क कर देगा। यहाँ अगर उसका कुछ ज़्यादा अच्छा सा सिनोनियम है, जैसे कि यहाँ ये है इंस्टेड ऑफ प्राइसलेस, ये कह रहा है कि इनवैल्यूएबल का यहाँ पे यूज़ किया जाए, वो ज़्यादा बेटर यहाँ पे साउंड करेगा। अब जो ये है यहाँ पे मैसेज ही रहेगा क्योंकि ये जो आर्टिकल है यहाँ पे मैसेज वर्ड ही ज़्यादा प्रॉपर फिट करेगा। तो I will ignore this एंड प्राइमरली बेस्ड, ये ज़्यादा अच्छा वर्ड है। देन इसके बाद जो मेजर फीचर है premium में वो है प्लेगरिज्म चेकर। प्लेगरिज्म ये चेक करता है कि आपके आर्टिकल कहीं और तो नहीं है, कहीं और पे तो ये आर्टिकल नहीं लिखा गया है, कहीं ऑलरेडी वेब पे प्रेजेंट तो नहीं है। फॉर एग्जांपल ये जो आर्टिकल है मेरे ही वेबसाइट पर है, तो 94% ये बता रहा है, लेकिन ये 100% मेरी वेबसाइट का ही है। एंड ये प्लेगरिज्म चेकर मुझे एवरेज लगा है, बहुत अच्छा नहीं है। मैंने बहुत सारे प्लेगरिज्म चेकर यूज़ करे हैं एंड यहाँ पर डीप सर्च की फंक्शनैलिटी नहीं है। जो क्यू टेक्स्ट है वो काफ़ी अच्छा प्लेगरिज्म चेकर है, अगर आप लोग अच्छे से चेक करना चाहते हो तो that is a good option. ये काफ़ी एवरेज सा प्लेगरिज्म चेकर मुझे लगा है। एप्लीकेशंस की बात करूँ तो जो इसका एप्लीकेशन है वो desktop, Windows, Mac, browser extension, Chrome, Safari, almost सारे मेजर ब्राउजर्स के लिए गूगल डॉक्स पे इनका आपको एड ऑन मिल जाएगा। एंड इनका कीबोर्ड ऐप भी है, तो अगर आप लोग एंड्रॉयड आईफोन पे यूज़ करते हो तो आपको इनका कीबोर्ड ऐप भी मिल जाएगा। हालांकि मैं यूजुअली यूज़ नहीं करता हूँ इनका कीबोर्ड ऐप, लेकिन if you want you can use it. And iPhone, iPad, Android सब पर इनके एक्सटेंशंस, इनका जो सॉफ्टवेयर है वो अवेलेबल है। support की बात करूँ तो लाइव चैट support नहीं है, लेकिन आप लोग इनको मेल कर सकते हो। मेल के यूजुअली आंसर्स 24 आवर्स के अंदर मिल जाते हैं और जो इनका नॉलेज बेस है वो भी काफ़ी अच्छा है। इससे पहले मैं प्राइसिंग के बारे में बात करूँ, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगी, Grammarly ने मुझे इस वीडियो के लिए स्पॉन्सर नहीं किया है। हालांकि अगर आप लोग मेरे नीचे दिए हुए लिंक से जाके परचेस करोगे तो मुझे थोड़ी कमीशन मिलेगी बिना कुछ आपके एक्स्ट्रा कॉस्ट पे किए हुए। तो अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो आप लोग मुझे support कर सकते हो मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेज करके। Thank you. Pricing के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर तीन ऑप्शन है, मंथली, क्वार्टरली, एनुअली। अगर एनुअली पे जाएंगे तो आपको 12 USD पर मंथ देना पड़ेगा, जिसके आपको टोटल कॉस्ट पड़ेगी अराउंड डॉलर वन फोर फोर। क्वार्टरली पे ट्वेंटी USD और मंथली पे डॉलर थर्टी USD है। तो मंथली का जो इनका ऑप्शन है वो काफ़ी एक्सपेंसिव है and annually is the best option. Discount coupon code की बात करूँ तो अभी मेरे पास इसका कोई कूपन कोड नहीं है, लेकिन मैंने उनको रीच आउट किया है। अगर मुझे कुछ मिलता है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे वो डाल दूंगा। इससे पहले मैं pros and cons के बारे में बात करूँ, अगर अभी तक का आपको वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप ज़रूर दे दीजिएगा। कुछ प्रोज के बारे में बात करी जाए तो उसकी जो यूआई है वो मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स का यहाँ पे support है। ऑलमोस्ट जो इसका सॉफ्टवेयर है वो हर डिवाइस पे आपको अवेलेबल मिल जाएगा, इवन एंड्रॉयड और आईफोन के ऊपर भी। टोन डिटेक्शन वाला फीचर काफ़ी अच्छा है, इनके free version में वो आपको मिल जाता है। ईजी टू यूज़ है और यहाँ पर आपको एडवांस सजेशंस भी देखने को मिल जाते हैं जब आप लोग इनके premium plan के साथ में जाते हो। तो सिर्फ स्पेलिंग और Grammar नहीं है, लेकिन जो एडवांस सजेशंस है वो काफ़ी अच्छे हैं। कुछ कॉन्स के बारे में बात करी जाए तो जिनका प्लेगरिज्म चेकर है that is not good. मेरे एक्सपीरियंस में बहुत ही एवरेज सा लगा है मुझे। जो free plan है वो काफ़ी बेसिक सा है, सिर्फ आपको बेसिक Grammar सजेशंस ही मिलते हैं, that is it. Monthly plan जो है इनका वो थोड़ा एक्सपेंसिव है एंड यहाँ पर कुछ लिमिटेशंस भी है इन इवन अगर आप लोग इनका premium plan भी ले लेते हो तो भी। जैसे 30 दिन में आप लोग सिर्फ 300 डॉक्यूमेंट्स ही चेक कर सकते हो या फिर 1,50,000 वर्ड्स। हालांकि ये बहुत ज़्यादा है, लेकिन फिर भी ये लिमिटेशंस हैं ताकि इसको ओवर यूज़ नहीं किया जाए। तो अगर आप लोग अपनी टीम के साथ में इसको शेयर करने का सोच रहे हो तो शायद से ये लिमिटेशंस आपको बॉदर कर सकती है। Now coming on to the bottom line, Grammarly का जो free version है वो मेरे ओपिनियन में काफ़ी बेसिक सा है। आपको यहाँ पर सिर्फ स्पेलिंग के सजेशंस और कुछ बेसिक पंक्चुएशंस मिलते हैं, that is it.
जो इनका टोन सजेशन वाला फीचर है वो मुझे अच्छा लगा है, वो आपको फ्री में मिल जाता है, सो दैट इज़ गुड। लेकिन जो वैल्यू है वो आपको Premium Plan पे देखने को मिलती है। जो क्लैरिटी वाला जो ऑप्शन है, सिनोनिम्स को चेक करने का ऑप्शन है, रीराइट करने का जो ऑप्शन है, वो सब यहाँ पर आपको Premium Plan पे देखने को मिलता है। So premium plan provides more value and actually में जिससे आपका कंटेंट इंप्रूव होगा वो Premium Plan से होगा। So if you are a content creator, या आसान भाषा में समझाऊँ, अगर आप लोग अपने कंटेंट के थ्रू पैसे कमाते हो, if you are a freelancer, if you are a writer, social media के लिए पोस्ट लिखते हो, कैप्शंस लिखते हो, कुछ भी करते हो, if you write online and if you earn through it, then Grammarly premium is a better option for you. लेकिन अगर आपको कम बजट में चाहिए तो प्रो राइटिंग एक एड एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। मैं उसको काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ। मैं अभी भी मेरी जो फर्स्ट प्रेफरेंस है वो प्रो राइटिंग एड ही है, तो वो काफ़ी एक अच्छा ऑप्शन लगा है मुझे। आप वो चेकआउट कर सकते हो, डिस्काउंट में मिल जाएगा, उसका 20% डिस्काउंट कूपन कोड भी है, वो भी मैं नीचे लिंक में दे दूँगा। And you can check out the review, you can check out the tool, सारे रिलेवेंट लिंक्स नीचे मिल जाएंगे। So that is it for this one. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा for more interesting videos, and I will see you guys in the next one. Good bye.